मुख्यमंत्री नितिश कुमार भोशपुर पहुचे जहां सीम नितिश ने जिले को 57 करोड रुपए के दो दर्जन से अधिक योजनाओं की सौगाद दी इस वरान सीम ने आरा के निर्मानाधीन मेडिकल कॉलिज के निर्मान कारे का निरिक्षन किया इसके बाद बढ़हरा विधानसवक्षेत्र के बखोरापुर गाउं पहुचे वहां लोग उनका बिसब्री से इंतिजार कर रहे थे वहां उन्होंने 57 करोड रुपए के दो दर्जन से अधिक योजनाओं का लूकारपन और शलान्यास किया बता दें कि सीम ने 41 करोड 63 लाग की योजनाओं का उद्घाटन और 15 करोड 66 लाग रुपए की योजनाओं का शलान्यास किया साधी 7 करोड 58 लाग की राशी विभिन लाभुकों के बीच वित्रित की इसके बाद मुख्यमंत्री ने कई विभागों द्वारा लगाए गए स्टॉल्स का निरिक्षन किया बखोरापुर में सीम द्वारा शलान्यास की गई योजनाओं में सबसे जादा बढ़हरा कोई लवर, पीरों और आरा सदर प्रखंट की कई योजनाओं शामिल है मुख्यमंत्री के कारिकरम को लेकर जिलाप्रशासन पूरी तरह मुस्तैत था इस दौरान मुख्यमंत्री नितीश ने बढ़हरा में निर्मित एक पंचायद भवन का उधगाटन किया इस वरान मुख्यमंत्री के साथ उप मुख्यमंत्री विजय सिना, स्वास्ते मंत्री मंगल पांडे सहीत, भारी संख्या में बीजेपी और जेडियू के नेता और कारेकरता मौजूद थे बतादें की मुख्यमंत्री नितिश कुमार विकासकारियों को लेकर लगतार एक्शन में हैं, बीते कल भी उन्होंने पटना में बन रहे नए एरपोर्ट टर्मिनल और पार्किंग स्थल का जायजा लिया था, इस ओनान सीम नितिश ने अधिकारियों को समय पर काम पूरा करन का निर्देश दिया था, बिरो रिपोर्ट पंजाब के स्री टीवी हुँ से विलि़ एकारियों के लिए करना लाइक वांड़यों kole ग्रीप्स, भ्रीया थ למददीफे हे लिए गत्रीए का में हैं, बीते, प्रफ्प गया, बीते, बीते शवर एका-कारिभालई भीनला मेंसेझी दो कहा ही।